हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारी Elliott wave Nifty YouTube channel पर। इस वीडियो पे हम देखेंगे कि as per Elliott wave theory Nifty, bank Nifty और ये जो एस पी एक्स यानी कि यूएस का टॉप 500 कंपनीज को लेकर बने हैं, तो एस एन पी 500 जो वो एक्चुअली इसका नाम है, ये तीनों का तीनों कौन सी दिशा पे जा सकते हैं आने वाले कुछ दिन के लिए, और कल हमारा मार्केट भी कौन सी दिशा पे जा सकता है, क्या इधर से और ऊपर जाएगा या इधर से और नीचे जाएगा, ये भी हम देखेंगे। और ये सब कुछ हो जाने के बाद आज पूरा दिन पे मार्केट को जो एक मिनट का चार्ट पे जो भी हुआ इंट्राडे का प्राइस एक्शन, उसको हम कैसे ट्रेड कर सकते थे वो भी हम देखने का कोशिश करेंगे as per Elliott wave theory. इससे आप लोगों का इंट्राडे का स्कैल्पिंग पे बहुत ही हेल्प हो जाएगा आई थिंक। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। जो दोस्तों हमारे चैनल पे नए हैं उन लोगों के लिए मैं पहले बता देना चाहूँगा कि normally as per Elliott wave theory market ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे पांच सब वेव पे आगे बढ़ते हैं, जिसके अंदर first wave, third wave and fifth wave होता है आपका मेन ट्रेंड, जिसके अंदर पांच सब वेव्स रहते हैं। और ये second wave and fourth wave होता है आपका एक प्रॉफिट बुकिंग यानी कि एक करेक्टिव जोन, जिसके अंदर ए बी सी ऐसा तीन सब वेव नॉर्मली रहते हैं। और अभी मुझे जो लग रहा है कि as per Elliott wave theory देखें तो वीकली टाइम फ्रेम पर मार्केट अभी एक्चुअली फोर्थ वेव के अंदर है, उसके बाद ये फिफ्थ के लिए जाएगा, ये अभी मेरा मेन काउंट है। और जब मार्केट ये second wave and fourth wave के अंदर लगातार ए बी सी बनाते रहते हैं तब हम कुछ इस तरीके से ये W X Y X Z ऐसे नाम देते चलते हैं। और अभी मुझे जो लग रहा है nifty अगर डेली टाइम फ्रेम पे देखे तो ये अभी जेड वेव बनाने का कोशिश कर रहा है। मुझे नहीं लग रहा कि जेड वेव इधर ही खत्म हो गए हैं, मुझे लग रहा है इधर से और एक फॉल थोड़ा बाकी है, तो ये जेड वेव बनाएगा, उसके बाद इधर से फिर से ऊपर जाने का कोशिश करेगा। तो अभी के लिए मुझे यही लग रहे हैं। तो ये वीकली टाइम फ्रेम पर बोले या डेली टाइम फ्रेम पर, अभी ये फोर्थ वेव के अंदर है मुझे जो लग रहा है। और इधर से ये जो टारगेट होना चाहिए इस जेड वेव का, ये बार जो रेड लाइन मैंने खींचा है इस रेड लाइन के आसपास तक होना चाहिए, जो ऑब्वियसली चौदह हज़ार चार सौ या पाँच सौ के आसपास है, बट ये जितना नीचे आएगा मैं और भी अच्छे से बता पाऊंगा कि एग्जैक्टली टारगेट क्या है। अभी के लिए ये बहुत नीचे है टारगेट, ये मानकर चलना चाहिए। और पहला टारगेट होना चाहिए ये वाला जो लो है इस लो को, जो लगभग आपको पंद्रह हज़ार छः सौ के आसपास बने हुए थे। तो अभी चलिए nifty का वन आवर के चार्ट पे चलते हैं। तो जैसे कि मैं पिछले दिन आप लोगों को बोल रहा था कि ये जो जेड के अंदर तीन सब होता है, ए हो गया, ये बी हो रहा है, तो बी के अंदर अभी मुझे लग रहा है कि मार्केट है, देन सी के लिए मार्केट आने का कोशिश करेगा। तो मेरा मेन काउंट जो मतलब मेरा मेन एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट जो है ये बी वेव एक्चुअली इधर ही खत्म कर चुके हैं और उसके बाद इधर से मार्केट नीचे आएगा, जो मैं बोल चुका था। और उसके बाद आप लोग अगर देखना चाहेंगे तो मार्केट लगभग उस पर्टिकुलर जगह के आसपास से लगभग आपका 524 या मतलब 500 पॉइंट के आसपास फॉल तो दे चुके हैं। इसके बाद मार्केट क्या और नीचे जाएगा कि नहीं जाएगा, हमारा जो एक्चुअल प्रेडिक्शन बहुत नीचे है तो उधर तक जाएगा कि नहीं जाएगा वो देखने का कोशिश करना पड़ेगा। तो अभी जो मुझे लग रहा है मार्केट एक्चुअली ये बी वेव के अंदर है, मतलब जिसके अंदर लगातार A B C A B C बना रहा था, इसलिए मैंने W X Y X Z mark कर दिया। तो हमारा जो मेन एक्सपेक्टेशन है कि इधर से मार्केट ये जो है इधर तक मेरा वेव वन बनाया, फिर इधर से वेव टू बनाएगा, फिर इधर से थ्री फोर फाइव ऐसा पाँच छः वेव पे मार्केट एक्चुअली अपना जो एक्चुअल बड़ा वाला सी वेव है वो बहुत नीचे तक खत्म करेगा, जहां पर एक्चुअली हमारा जेड वेव भी खत्म हुआ, क्योंकि जेड के अंदर ए बी सी ऐसा तीन सब वेव रहते हैं। और जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले आप लोगों को बोला कि वन के अंदर भी पांच सब वेव होता है, जिसको मैंने इधर ब्लू कलर से मार्क किया कि वन टू ये थ्री, ये फोर एंड ये हो गया हमारा फाइव। तो अभी के लिए मुझे लग रहा है कि ये पांच सब पे वेव वन इधर हो गया, टू थ्री फोर फाइव तक ये नीचे जाने का कोशिश करेगा। ये हमारा एक्चुअली मेन काउंट है। तो हमारा मेन काउंट के मुताबिक मेरा एक्सपेक्टेशन है कि ये ये जो है वन टू थ्री फोर फाइव मिलाकर पांच सब पे इधर वन बना है, क्योंकि वन के अंदर पांच सब होते हैं, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बोला। फिर ये टू जो अभी मुझे लग रहा है कि हो रहे हैं, टू के अंदर ये ए बी सी हो रहे हैं जो मुझे लग रहे हैं। Then ये थ्री फोर फाइव के लिए मार्केट नीचे आने का कोशिश करेगा। ये हो रहा है मेरा एक्चुअली मेन काउंट। तो मुझे लग रहा है कि तब जाकर ये वाला सी को खत्म करेगा और ये जेड भी खत्म हो जाएगा, जो मुझे अभी के लिए लग रहे हैं। तो ऑब्वियसली इसको मैं पंद्रह मिनट का चार्ट पे जाकर दिखाऊंगा कि कल क्या हो सकते हैं। तो चलिए अभी थोड़ा लोअर टाइम फ्रेम पे चलते हैं, जैसे कि पंद्रह मिनट। तो पंद्रह मिनट का जो चार्ट है, इधर मैं पहले जो बोल चुका था कि ये जो है ये वन टू हो गया, ये जो थ्री तब मैंने इधर मार्क किया था, इसका ये मुझे लग रहा था फोर के अंदर ये ए बी सी हो रहे हैं, लेकिन अभी जो मुझे दिख रहे हैं ये वन टू के बाद ये थ्री जो है एक्चुअली इधर तक खत्म ना होकर इधर कुछ एक इस तरह से एक एंडिंग डायगोनल जैसे पैटर्न जो मैंने कल भी आप लोगों को बताया था, ये थ्री इधर तक इसलिए खत्म मैं मार्क कर रहा हूँ। तो ये थ्री के अंदर भी ऐसे एंडिंग डायगोनल आते हैं, ठीक है, एकदम एंडिंग पॉइंट होता है उस जगह पर। तो मुझे लग रहा है कि थ्री जो है ये इधर तक खत्म हो गया, उसके बाद ये फोर के लिए मार्केट ये थोड़ा ऊपर गया, ए बी सी जो मैंने कल भी आपको दिखा था। उसके बाद ये फाइव के लिए मार्केट किया गया एक दो तीन चार पाँच बनाकर मार्केट नीचे आया। और ये जो है इसको मैं थोड़ा फाइव मिनट्स के चार्ट पे जाकर दिखाऊंगा, लेकिन अभी के लिए मुझे लग रहा है कि ये फाइव जो है ये इधर खत्म हो गया, उसके बाद ये ए बी सी ऐसा करने का कोशिश कर रहे हैं। तो ये फाइव मिनट्स पे जाने से पहले मैं ये वन आवर का चार्ट पे एक ऑल्टरनेट काउंट, मतलब जो एक्चुअली मेरा मेन काउंट जो है, मेरा मेन एक्सपेक्टेशन अगर इधर से फेलियर हो गया तो एज पर Elliott wave theory ये बोले जाते हैं कि अगर आपका मेन एक्सपेक्टेशन जो है वो अगर फेलियर हो गया तो बहुत सारे जो है आप में से कि रिवेंज ट्रेडिंग वगैरह करना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए मैं बोलना चाहूँगा कि मार्केट जो है तब किसी ना किसी एक वेव के अंदर ही रहेगा। ऐसा नहीं कि मैं अगर कोई सही काउंट नहीं दे पाया तो इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट कोई वेव पे नहीं है अभी, ऐसा नहीं है, मार्केट कोई ना कोई वेव पे होगा, ठीक है। तो इसीलिए एक ऑल्टरनेट काउंट का जरूरत है, मतलब अगर ये काउंट नहीं चला तो दूसरा किस तरफ जा सकते हैं वो भी देखने का जरूरत है। तब मुझे लग रहा है कि ये डब्ल्यू एक्स ये वाई हो गया, फिर ये जो एक्स है जो मैं कल भी बोल रहा था एक्स इधर एक्चुअली हो रहे हैं, एंड then ये जो है ये जेड के लिए मार्केट इधर से फिर से ऊपर जाने का कोशिश करेगा और ये वाला जो जेड मैंने जो इधर मार्क किया वो एक्चुअली इधर हो जाएगा और ये जो एक्स है वो इधर हो जाएगा, कुछ इस तरीके से। इसको मैं क्यों इधर एक्स ऑल्टरनेट काउंट ले रहा हूँ, कोई ना कोई लॉजिक है। तो लॉजिक ये है कि ये ए जो रेड कलर से ये है बी, then जो है ये इधर से जो मतलब ये जो पांच सबवेव मैंने इधर मार्क किया कि एक दो तीन चार पाँच, ये सी, सी के अंदर पांच सबवेव रह सकते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से मुझे जो लग रहा है ए बी एंड सी हो जाएगा, जिसको आप बोल सकते हैं इरेगुलर फ्लैट, मतलब ये बी वेव ए से ऊपर चला गया, ए का स्टार्टिंग पॉइंट से, सी वेव ए का जो एंडिंग पॉइंट है उससे नीचे चले आए हैं, तो ऑब्वियसली ये जो है ये आपका एक इरेगुलर फ्लैट बन जाएगा। तो जो होगा आपका ये एक्स एंड then ये जेड के लिए मार्केट बहुत ऊपर चला जाएगा, जो मुझे अभी के लिए लग रहे हैं, ओके। तो ये मेरा एक ऑल्टरनेट काउंट है। उस हिसाब से देखें तो ये वाला जो मैंने एक चैनल खींचा है, चैनल को जो लोग मतलब एकदम रिलीजियसली फॉलो करते हैं उन लोगों के लिए ये चैनल के ऊपर वाला हिस्से तक जा सकते हैं, जो सत्रह हज़ार सौ या दो सौ के आसपास है। ये मुझे अभी लग रहे हैं। लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ चैनल के भरोसे ऐसा चलता नहीं, मैं बहुत सारा मतलब आठ से दस पैरामीटर को देखने के बाद ही मैं आप लोगों के सामने काउंट रखता हूँ। तो इसलिए मेरा मेन काउंट जो है उस मुताबिक मार्केट इधर से थोड़ा ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा। ऑब्वियसली कितना ऊपर जा सकता है, मतलब ये वन के बाद ये टू जो है ये तो हमारा मेन काउंट है, और ऑल्टरनेट काउंट है कि इधर से इतना ऊपर जाने के बाद ये फॉल होने का कोशिश वगैरह कुछ करेगा। तो मेन काउंट पे ये वन है, ये टू जो है ये कहाँ तक जा सकते हैं वो भी मैं फिबोनाची का सहारा लेकर दिखाऊंगा, लेकिन अभी के लिए मैं ये बोलना चाहूँगा कि मेरा मेन काउंट है अभी भी नीचे की तरफ। तो ये nifty का फाइव मिनट्स का चार्ट पे अभी हम चले हैं और इधर ये जो हाईएस्ट पॉइंट है ये लोएस्ट पॉइंट तक मैं एक फिबोनाची ड्रॉ कर दिया, ठीक है। जो ये लाइन्स वगैरह दिख रहे हैं, ये जो लेवल्स दिख रहे हैं, ये एक्चुअली फिबोनाची का लेवल्स है। तो इधर मुझे जो लग रहा है कि as per Elliott wave theory और फिबोनाची का अगर मैं कॉम्बिनेशन पे आपको एक लेवल देना चाहूँ तो ये वेव वन के बाद टू जो है नॉर्मली ये बोला जाता है टू होते हैं सिक्सटी वन परसेंट के आसपास, ठीक है। ये actually point six one eight का लेवल है, तो इसके आसपास तक होना चाहिए, जो लगभग आपका सोलह हज़ार पाँच सौ सत्तर के आसपास कुछ है। तो मुझे लग रहा है इधर से ये ऊपर जा सकते हैं then नीचे आ सकते हैं, ये एक पॉसिबिलिटी मुझे अभी के लिए लग रहे हैं। और अगर इससे भी ऊपर ऐसा नहीं कि नहीं जा सकता, कभी ये सेवेंटी एट या नाइन्टी पॉइंट मतलब परसेंट तक नहीं जा सकता, ऐसा नहीं है। तो इसीलिए इसके लिए मैं एक फिबोनाची क्लस्टर का सहारा लेना चाहूँगा और कुछ नहीं, वो भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा। और मैं वेब काउंट पे सबसे अल्टीमेटली बहुत ज़्यादा भरोसा करता हूँ, तो वो भी क्या बोल रहे हैं वो भी मैं दिखाऊंगा। और उसके लिए मैं वन मिनट का चार्ट पे जाना चाहूँगा और जब लाइव दिखाऊंगा तब उसके साथ साथ ही मैं आपको ये बता देना चाहूँगा कि ये nifty पे अल्टीमेटली क्या मेरा एक्सपेक्टेशन हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले ये जो प्राइस एक्शन जो हुआ था इसको मैं मार्क करना चाहूँगा वन टू, ये थ्री, ये फोर एंड ये है हमारा फाइव, ठीक है। तो ये वन टू, ये हो गया मेरा थ्री फोर फाइव, तो ये पांच सब मिलाकर ये वाला फिफ्थ कंप्लीट किया, क्योंकि फिफ्थ के अंदर पांच सब होते हैं। तो चलिए अभी वन मिनट का चार्ट पर चलते हैं। तो अभी हम चले आए nifty का वन मिनट का चार्ट पे। इधर मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि अगर आप बड़ा टाइम फ्रेम के साथ छोटा टाइम फ्रेम को मिलाकर ट्रेड करेंगे तो आप I think आपको पता चलना चाहिए था कि ये जो फिफ्थ वेव है इधर कंप्लीट हो गए वेव वन के अंदर, ओके। तो ये जो फिफ्थ कंप्लीट हो गए तो उसके बाद ये एबीसी करके मार्केट उल्टी तरफ जाएगा, एक रिवर्स मतलब गियर पे मार्केट चलेगा। तो उस हिसाब से अगर देख पाते तो अलग बात है, लेकिन अगर वो भी नहीं देख पाए तब भी चलेगा, क्योंकि मार्केट हमेशा क्लियर नहीं होते। तो अभी चलिए हमारा मेन जो टारगेट है वो ये है कि आज इधर से हम इंटरडे पे कितना पॉइंट कमा सकते थे लॉजिकली, वो भी हम देखने का कोशिश करेंगे। तो इधर देखिए मार्केट जो है ये उल्टी तरफ जा रहे हैं, ऑब्वियसली जा भी सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं कि मार्केट जो है ये इंटरडे पे कोई एक रिवर्स पे नहीं जाएगा, ऐसा जरूरी नहीं। और इधर तो एबीसी जो मैं बोल रहा हूँ कि बड़ा टाइम फ्रेम का फिफ्थ कंप्लीट हो चुका है, तो इधर जो मुझे लग रहा है कि इधर से ये जो है ये सपोज कि इधर तक मेरा एक वेव बना चुके हैं, then ये टू वेव, then ये थ्री के लिए जा रहे हैं, फिर फोर्थ, तो मतलब एक के अंदर जैसे पांच सब होता है जो मुझे लग रहा है ये ऐसे ही कुछ बनाने का कोशिश करेगा, क्योंकि फिफ्थ कंप्लीट होने के बाद ऑब्वियसली क्लियरली एबीसी ही होगा, ठीक है, जो मुझे लग रहा है। तो ये जो है इधर तक फिर भी एक्चुअली देखे तो मेरा कोई खास एंट्री जोन नहीं लगा। ओके ऑब्वियसली आप अगर चाहते तो इधर से भी ऐसा करके सब उसके एक एंडिंग डायगोनल जैसे पैटर्न बोल के ये भी ले सकते थे, बट इधर मुझे नहीं लग रहा कि इतना कुछ खास कुछ अभी तक हुआ है। मार्केट जो है ये अभी तक कोई खास पैटर्न ऐसा कुछ बना है ऐसा मुझे नहीं लग रहा, लेकिन फिर भी अगर कोई एंट्री लेना चाहते हैं एग्रेसिवली उन लोगों के लिए मैं दिखाना चाहूँगा। ये एक एंडिंग डायगोनल जैसे पैटर्न हो गया और एंडिंग डायगोनल के अंदर पाँच सब होते हैं, एक दो तीन चार पाँच, और इसके अंदर जो फोर्थ वेव होता है उसके ऊपर ही आपको एक्चुअली बाई करना चाहिए था। ओके, तो उस हिसाब से अगर आप देखना चाहेंगे तो मुझे लग रहे हैं इस जो जगह है सोलह हज़ार तीन सौ पचास या पचपन, तो इसके ऊपर एक्चुअली आपको बाई भी करना चाहिए था। लेकिन एक्चुअली इधर जो है I am not sure कि मार्केट कितना ऊपर तक जाएगा, क्योंकि इधर जो ए वेव क्या तीन वेव पे खत्म हो गया या पाँच वेव होगा ये अभी थोड़ा देखना पड़ेगा। सपोज क्या I is not sure, तो मैं क्या करूंगा इधर मैं लेता तो एग्जैक्टली इधर ही एक्चुअली कॉस्ट टू कॉस्ट हमको एग्जिट होना पड़ता, तो जो भी हो, लेकिन इधर जब एक टॉप बना है अच्छा खासा टॉप अभी तक आपको समझ जाना चाहिए, तो एक दो तीन चार पाँच, तो ये हो सकता है पाँच सब पे क्या बनते हैं हमारा ए, तो पांच सब पे ये जो है मे बी इधर से जो है ये हमारा ए हो गया, इधर से बी के लिए आ रहे हैं एंड then सी के लिए ऊपर जाएगा, ये एक पॉसिबिलिटी है। और ये सी वेव और थर्ड वेव जो है ना ये आपस में बहुत ही क्लोजली है, मतलब इतना शार्पली जाते हैं कि मैं क्या बताऊं। तो ये जो है ये बी वेव जो है बी के अंदर क्या होना चाहिए, तीन सब वेव होते हैं। ये जो बी वेव है बी के अंदर भी तीन सब वेव होता है जिसका हम नाम देते हैं ए बी सी, ये ए, ये बी एंड ये सी। ये कलर को हम चेंज कर लेते हैं, तो इसको मैंने ये वाला जो बी है बी के अंदर ये जो ए बी सी है इसको मैं रेड कलर से मार्क किया, तो ऑब्वियसली इसको मैं फिबोनाची वाइज दिखाना चाहूँगा। अगर कोई फिबोनाची वाइज देखना चाहेंगे तो मुझे जो लग रहा है इधर से इधर तक एकदम क्लियर एक बॉटम बना ए, फिर ये जो है एक बी एंड ये जो सी होगा, सी को हमारा एक्चुअल टारगेट होना चाहिए। सी जो होगा ये लगभग ए का बराबर होता है, ए is equal to सी, तो ये 100 जो परसेंट है इसके आसपास तक एक्चुअली हमारा बाइंग का मतलब एंट्री लेना चाहिए था। लेकिन क्या होता है कि हमेशा तो ऐसा नहीं कि मार्केट एग्जैक्टली पिक्चर परफेक्ट चलते हैं, ठीक है। तो ये सी जो है ये ए का ये वन पर हंड्रेड परसेंट तक मार्केट आ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी देखते हैं उधर तक आते हैं कि नहीं, और नहीं आएगा तब भी ऐसा नहीं कि हम पूरा का पूरा राइस को मिस कर देंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तब भी हमारा एक छोटा स्टॉप लॉस लेकर हम कैसे बाई करेंगे वो भी मैं दिखाता हूँ डिफेंसिवली। तो ऑब्वियसली मार्केट जो है इधर से थोड़ा ऊपर चले गए, मतलब मार्केट को अगर आप देखना चाहेंगे तो मार्केट जो है ये 100% तक टच नहीं किया। तो इधर हमारा दो पॉसिबिलिटी है, एक हम चुपचाप बैठे रहे और दूसरा कि इधर से भी हम एंट्री लेने का कोशिश करें, क्योंकि ये सी वेव जो है मैं आज भी दो तीन बार ही बोल चुका हूँ कि सी के अंदर पांच सबवेव होते हैं। तो इधर पांच सबवेव जो मुझे दिख रहे हैं वो कुछ इस तरीके से हो सकते हैं, maybe this is my one two three four five. तो सी के अंदर अगर पांच सबब आप काउंट करते तब भी आपको पता चल जाता कि ये एग्जैक्टली इधर तक तो फिबोनाची वाइज टच तो नहीं किया एग्जैक्टली, लेकिन फिर भी ये पांच सबब है। तो इसलिए मैं हमेशा काउंट के ऊपर सबसे ज़्यादा डिपेंड करता हूँ। उसके बाद ये Fibonacci channel this and that आ सकते हैं, ठीक है। तो जो भी है इधर से ये पांच सब हो गया, देन इसके बाद क्या होगा मार्केट जो है मतलब ये बी ओ इधर ही कंप्लीट हो गए होंगे और उसके बाद इधर से ही आपका एक्चुअली एंट्री होना चाहिए था, बट हमारा तो एक्सपेक्टेशन था इधर, तो इधर हम एंट्री कभी भी ले नहीं ले पाएंगे। तो एक्चुअली हमारा जो एंट्री होना चाहिए था ये सी के अंदर जो पांच सब मैंने अभी तक आपको दिखाया, कि ये वन टू थ्री फोर फाइव है तो इधर दो टाइप का एंट्री हो सकता है। एक पहला एंट्री जो मुझे लग रहा है कि हो सकता है, ये जो बी वेव है मतलब बी जहाँ पर खत्म किया उसके ऊपर, तो इसको मैं सपोज कि ब्लैक कलर से मैंने मार्क कर दिया, तो इस इधर एक्चुअली हमारा एक एंट्री हो सकता था। तो उसके बाद जब मार्केट जो है इधर से ऊपर जाएगा तो ये हमारे लिए एक बहुत अच्छा खासा मतलब अपॉर्चुनिटी बन सकता था कि मार्केट जो है जितना ऊपर जाएगा उसको आप पकड़ के बैठे रहिए। तो उस हिसाब से देखें तो मार्केट जब इधर से ऊपर जा रहे हैं देन बहुत ही अच्छी। और दूसरा एक टाइप का एंट्री जो इससे भी बेहतर एंट्री हो सकता था वो भी मैं दिखाऊंगा और सी का टारगेट भी मैं दिखाऊंगा। तो ये दूसरा एक एंट्री जो हो सकता था, ये जो आपका ये फोर्थ वेव है, मतलब ये वाला जो सी है ना, इस सी के अंदर का जो फोर्थ वेव है इसके ऊपर एक्चुअली आपका एक एंट्री हो सकता था, ठीक है। तो चलिए इसको मैं कोई दूसरा कलर से, जैसे कि ये ब्लू कलर से मार्क कर दिया, तो ये ब्लू कलर भी हमारा एक एंट्री हो सकता है इस फोर्थ को टारगेट करके कि इसके ऊपर जब चला गया तो, लेकिन ये थोड़ा एग्रेसिव हो जाता था, तो आप इधर डिफेंसिव एंट्री भी ले सकते थे आराम से इस बी के ऊपर। एक्चुअली एंट्री बहुत डिफेंसिवली अगर आप लेना चाहें सेफली इस बी के ऊपर होना चाहिए था। और अब बात यह है कि ये तो बड़ा वाला ए बी सी हो रहा है, तो जब बड़ा वाला सी का टारगेट कहाँ तक बनेगा, मतलब कहाँ तक होना चाहिए एटलीस्ट हमारा एक्सपेक्टेशन। तो इसके लिए मैंने ये फिबोनाची का थोड़ा सहारा लिया। फिबोनाची से मैंने ये जो लोएस्ट पॉइंट है जहाँ से ये ए का शुरू होता है उस हिसाब से ये बी का जो एंड पॉइंट है तो उसको मैंने जोड़ दिया। तो अभी जो है हमारा टारगेट जो है ये मिल गया लगभग ये 100% के आसपास, क्योंकि मैंने बोला ए और सी आपस में बराबर होता है, चाहे वो इतना छोटा टाइम फ्रेम पे हो या फिर ये वाला बड़ा टाइम फ्रेम पे ही क्यों ना हो, आपस में बराबर होते हैं। तो ये जो सी है ये 100% के आसपास जो 16,509 के आसपास हमारा एक्चुअली टारगेट होना चाहिए, ये फर्स्ट टारगेट। और दूसरा टारगेट जो है ये हमारा होना चाहिए ये 16,618 के आसपास, क्योंकि सी जो है ये क्या होते हैं, ये 100% तक जाते हैं और दूसरा जो रिलेशनशिप पे चलते हैं 1 का 1.618 तक भी जाते हैं, ठीक है। तो पहला हमारा जो टारगेट इधर तक होना चाहिए, दूसरा टारगेट इधर तक एक्चुअली होना चाहिए। तो ये दो लाइन को हम एक्चुअली मार्क करके बैठे रहना है। और इससे पहले जब भी मैं एबीसी का प्रेडिक्शन दिया था, इससे पहले अगर आप देखना चाहेंगे तो इधर भी मैं एक्चुअली एबीसी का एक प्रेडिक्शन दे चुका था। जब आप लोग अगर हमारा जो वीडियो को पार्ट डे फॉलो करेंगे तो आपको दिख जाएगा। तो इधर ये ए हुआ, ये हो गया हमारा बी, तो सी एक्चुअली कहाँ तक होना चाहिए। सी का लिए मैं दो टारगेट इधर तक दिया था, ये जो है ये 100% तक एक टारगेट जिसको टच करने के बाद मार्केट तुरंत उधर से रिवर्स किया था, और दूसरा टारगेट था 1.618, ठीक है, इस जगह के आसपास। तो इस हिसाब से देखें तो ये हमारा पहला टारगेट तो हिट किया, और पहला टारगेट हिट नहीं करेगा तो ये मार्केट का ये सी वेव जो है ये फेलियर हो जाएगा। तो दूसरा टारगेट है 1.618 के आसपास, तो उस हिसाब से अगर देखें तो ये इधर तक मैक्सिमम ये जा सकता है कि 16,645 के आसपास तक दूसरा टारगेट, बट उससे पहले एक एंडिंग डायगोनल बना चुका था, तो फर्स्ट टारगेट तो हिट करना ही चाहिए। उसके बाद जो है ये सेकंड टारगेट को भी हिट करते हैं, लेकिन उसके बीच में अगर ऐसा कोई पैटर्न दिख गया तो ऑब्वियसली हमको उल्टी तरफ पोजीशन लेना है, ठीक है। तो अभी चलिए हमारा जो मेन चार्ट है उसको देखते हैं। तो अभी तक जो है मार्केट जो मुझे दिख रहा है कि इधर तक ही लगभग आपका खत्म हो गया। तो इसके बाद मैं ये बोलना चाहूंगा कल शायद इधर से शायद ये जो आपका 100% है इसके लिए हो सकता है मार्केट जो इधर से थोड़ा और ऊपर जाए और मैक्सिमम ये 16,618 के आसपास मैं इसको एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। बट इधर और एक चीज़ जो फिबोनाची क्लस्टर की बात मैं बोल रहा था वो भी आखिरी पे मैं दिखा देना चाहूँगा। तो फिबोनाची वाइज ये जो वेव वन है, इस जो इधर तक पाँच सब पे वेव वन हो गया, जो मैंने थोड़ी देर पहले वन आवर के टाइम फ्रेम पे बताया, तो टू जो होते हैं ये सिक्सटी वन परसेंट के आसपास तक हो सकते हैं, मैंने बोला था। तो ये जो है ये सोलह हज़ार पाँच सौ सत्तर के आसपास, और इधर जो मैंने वन मिनट का चार्ट पे आप लोगों को जो दिखा रहा हूँ, ये जो है ये सोलह हज़ार छः सौ के आसपास, तो मोटा मोटा सोलह हज़ार पाँच सौ सत्तर अस्सी या सोलह हज़ार छः सौ के आसपास तक हमारा एक्सपेक्टेशन है ये मैक्सिमम जाएगा, लेकिन उसके बाद भी इधर से रिवर्स करना चाहिए, ये अभी के लिए हमारा एक्सपेक्टेशन है। तो ये छोटा टाइम फ्रेम पे वन मिनट का टाइम फ्रेम बोलिए, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम बोलिए, या फिर पाँच मिनट का टाइम फ्रेम, जो भी आप बोलिए, तो सब कुछ मिलाकर हमको यही बोलना है कि मार्केट जो है ये सब कुछ को एक साथ मिलाकर ही चलते हैं। तो इसीलिए आपका ये एक्सपेक्टेशन होना चाहिए कि इधर भी ए बी सी जहाँ पर खत्म करेगा, उधर भी वन आवर का भी टू जो है उधर खत्म करेगा, उसके बाद ये नीचे के लिए आने का जो हमारा प्रेडिक्शन है उस मुताबिक अगर आना चाहेगा तब उस जगह से आएगा, और अगर किसी का ना आए तो जैसे मैंने आपको ऑल्टरनेट काउंट दिखाया कि इधर से ये जेड वेव के लिए बहुत ऊपर तक सत्रह हज़ार या उसके आसपास तक चले जा सकते हैं, तो वो भी एक पॉसिबिलिटी तब जाकर बनेगा। लेकिन अभी हमारा एक्चुअली एक्सपेक्टेशन रहेगा इससे थोड़ा ऊपर जाने के बाद से हमारा एक्सपेक्टेशन रहेगा कि पहला टारगेट होगा ये सोलह हज़ार पाँच सौ नौ, सेकंड टारगेट होगा सोलह हज़ार छः सौ अठारह, और देन उधर से मार्केट नीचे आना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कि कल क्या होते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.